13 जून पिस्टे चोपिश घंटा में साउथ इंटीरिय रुषरका डिस्टिक्स में कुस-कुस थानपर और बाकी डिस्टिक्स में एक दो जाका करके हलका से मुद्धम बारिष थन्डर स्टाम लाइटिनिंग का शाहत हुआ है हाइस्ट बारिष हुआ साउथ राइगारा डिस्टिक्स का पदमपूर में 50.3 mm उसका बाद राइगारा डिस्टिक्स का कोलनारा 38.0 mm, कुरपूर डिस्टिक्स का कोदपाद 36.0 mm, मलकान ग्रे डिस्टिक्स का मतेली 35.0 mm और मैक्सिमन टेम्परेचर हाइस्टा शुन्दपूर में 43.0 डिस्टिक्स का पदमपूर 42.6, बोध 42.5, शुम्दरगर 42.5, चास्टिक्स का पदमपूर 42.2 मैक्सिमन टेम्परेचर आभी कुछ-कुछ थान पर हमारा शाहविक से 304 डिग्रे ज्यादा है अभी हमारा फोर्कास्ट है अगला 5 दिन के लिए नेक्स्ट 24 आवर्स में मलकानगीरी, कुरापूर, नवरंगपूर, राइगरा, गजबोती, कराहंडी, कंदमाल, शुम्दरगवार, क्योंज़र, मुरिवांच डिस्टिक्स में कुछ-कुछ थान पर, बाकी डिस्टिक्स में एकड़ जागा करकी, हलका से मध्यम थंडरस्टांट का साथ बारिश होने का चांसे है कल, 14 त में भी अमारा सौ्थ इंटिवरिश्यक डिस्टिक्स और स्णट कोस्टर का गजबोती, गजबोती, गन्जाभ नॉयगर डिस्टिक के कुछ-कुछ थान पर, बाकी डिस्टिक्स में एकड़ जागा करकी, देरस्टांट लाइटिंटिक में का शाथ बारिश होने का चांसेश है फिर 15 से rainfall activity slightly increase करने का चांसेश है gradually इसमें इंटोरिशा का डिस्टिक्स में many places में 15 में और दोजयपती गण्यामनेस में many places का अंदर में और बाकी डिस्टिक्स में कुछ-कुछ थाना पर हलका से मुध्रम बारिश होने का चांसेश है फिर 16 और 17 में बारिश में हलक करने का चांसेश है बाकी फिर दो दिन का बाद gradually फिर maximum temperature decrease करने का चांसेश है और मोंसन का जो है अब यह अगला चार दिन का अंदर हमारा उनिशा का कुछ पोर्शन में शाओ तेस्ट मोंसन अध्वांस करने का फिर favorable condition होने का चांसेश है कर लो हुआ है